किशोर लगातार RJD पर हमलावर है। प्रशांत लगातार RJD पर निशाना साध रहे हैं। 2025 में मुकाबला सीधे एनडीए से होने की बात करते हैं। आज प्रशांत किशोर ने RJD में भगदड़ जैसी स्थिति की बात कहकर सियासी तापमान को गर्मा दिया है। हालांकि पीके ने जेडीयू पर भी तंज कसते हुए आगामी विधानसभा चुनाव में 20 सीट भी नहीं मिलने का दावा किया है।
लालू जी के सिद्धांत में भरोसा है तो जनसुराज मत जाओ। मतलब पहले ही मान लिया कि तेजस्वी के नाम पर तो कोई टिकने वाला नहीं, तो भगदड़ वहां मची है।
RJD में भगदड़ मचने की बात कहते जन सुराज अभियान के संयोजक प्रशांत किशोर इन दिनों बिहार की सियासत में बेहद सक्रिय दिख रहे हैं। पैदल यात्रा के बाद अब प्रशांत बहुत जल्द अपनी पार्टी खड़ी करने जा रहे हैं। इससे पहले वो लोगों तक पहुंचकर RJD और मौजूदा सरकार दोनों पर हमले भी कर रहे हैं। 2 दिवसीय यात्रा पर जमुई पहुंचे प्रशांत किशोर ने RJD पर जोरदार पलटवार किया, दावा कर दिया कि RJD में भगदड़ की स्थिति है। पार्टी की ओर से पत्र जारी किया गया है कि पार्टी के नेता और कार्यकर्ता जन सुराज ज्वाइन न करें।
ये RJD के वो लोग हैं जो ये कहते थे कौन है प्रशांत किशोर, अरे ये तो बिजनेसमैन है, ये कितना दिन टिकेंगे। अब उसी दल में बैठक हो रही है, पत्र निकाला जा रहा है, भैया छोड़कर दल मत भागो। पत्र हमने नहीं निकाला है, पत्र जनसुराज ने नहीं निकाला कि भैया हमारा जनसुराज छोड़कर RJD में मत जाओ। RJD के नेताओं ने पत्र निकाला है, उनके नेतृत्व ने, कि मेरे भाई आप लोग कृपा करके अपना दल छोड़कर, लालू जी के इतिहास की चर्चा की गई कि लालू जी में अगर भरोसा है, लालू जी के सिद्धांत में भरोसा है तो जनसुराज मत जाओ। मतलब पहले ही मान लिया कि तेजस्वी के नाम पर तो कोई टिकने वाला नहीं है, तो भगदड़ वहां मची है।
प्रशांत किशोर मुख्यमंत्री और जेडीयू पर भी जमकर बरसे, दावा कर डाला कि अगले साल 2025 के विधानसभा चुनाव में जेडीयू को 20 सीट भी नहीं मिलने वाली।
और बिहार में सामाजिक राजनीतिक सोच रखने वाले हर व्यक्ति को पता है कि 2015 में अगर इसी प्रशांत किशोर ने कंधा नहीं लगाया होता तो ना नेता रहते, ना दल रहता, ना विचारधारा रहती। 2015 में अगर जदयू को हमने मदद नहीं की होती तो आज ये कहां लोग रहते इनको अंदाजा नहीं रहता। भाजपा ने रौंद कर खत्म कर दिया होता। इन लोगों ने कृतज्ञता की है, इसी का परिणाम है कि 42 पर आ गए हैं। और मैंने ये लिख कर दिया है और आपको भी बता रहे हैं, अगली बार अकेले लड़े, भाजपा के साथ लड़े कि महागठबंधन में लड़े, जदयू को 20 सीट नहीं आएगा।
आखिर प्रशांत किशोर RJD पर हमलावर क्यों हैं, तो ये भी जान लीजिए। प्रशांत किशोर बिहार की बदहाली के लिए RJD को ही जिम्मेदार मानते हैं। मंच से लगातार जंगल राज की बात कहकर लालू प्रसाद पर निशाना साधते हैं। अब भगदड़ की बात कर RJD के वोट बैंक पर निशाना साध रहे हैं। अपनी पार्टी बनाने से पहले पब्लिक को संदेश कि हम दूसरों से अलग हैं।
प्रशांत किशोर के लगातार RJD पर हमले के बीच अब सियासी बयानबाजी तेज हो गई है। आरोप प्रत्यारोप के बीच प्रशांत किशोर खुद की पार्टी बनाने से पहले संदेश देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वे दूसरे दलों से कुछ अलग करने वाले हैं। News18 के लिए जमुई से केसी कुंदन के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
प्रशांत किशोर के बयान पर जमकर राजनीतिक बयानबाजी भी शुरू हो चुकी है। क्या कुछ कहना है नेताओं का, सुनिए।
किशोर जी राजनीतिक व्यापारी हैं और उन्होंने अभी तक राजनीति में व्यापार किया है। अब उन्हें यह भ्रम हो गया है कि हम राजनीति में सफल होंगे। और आपको बता दें कि किसी भी प्रदेश का मुख्यमंत्री उस प्रदेश की जनता चुनती है, ना कि कोई व्यक्ति बनाता है। इसीलिए बेहतर होगा कि प्रशांत किशोर जी इस भ्रम से दूर हो जाएं।
प्रशांत किशोर जी जन सुराज के माध्यम से जनता का मन टटोल रहे हैं। यह बिहार है, लोकतंत्र की जननी है। यहाँ की जनता राजनीतिक रूप से प्रबुद्ध है, यह अपना हित अहित पहचानती है। nitish kumar जी विकास पुरुष हैं और यही कारण है कि वह लगातार जनता का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। प्रशांत किशोर जी जनता का मूड भांपने निकले, वह एक राजनीतिक प्रबंधक हैं। नेता बनना उनके लिए कठिन चुनौती है।
आत्ममुग्धता के शिकार हैं प्रशांत किशोर जी। और प्रशांत किशोर जी जिस अहंकार में बोल रहे हैं, अभी तो उनकी पार्टी बनी नहीं है, पार्टी बनने में महीनों दिन अभी बाकी है, और जिस प्रकार से वो बोल रहे हैं, इसी प्रकार की भाषा गत लोकसभा चुनाव के दरमियान आदरणीय nitish kumar जी के संदर्भ में और जेडीयू के संदर्भ में किया करते थे कि 5 सीट से ज़्यादा नहीं आएगा।
में आकलन करने की आवश्यकता है। उनको जो लदुआ भीड़ के सहारे वो समझ रहे हैं कि हम बड़े लीडर हो गए हैं या लोगों का कहीं ना कहीं हमको समर्थन मिल रहा है, दरअसल वो मुगालते में है। सबसे बड़ी बात यह है कि राष्ट्रीय जनता दल के प्रति जो लोगों का समर्थन और विश्वास है, वो लालू जी और तेजस्वी जी के जो विचार और कार्य हैं उसके प्रति है।
आइए अब जरा samjhiye पीके के लिए RJD दुश्मन नंबर 1 क्यों है। देखिए, जनसुराज के संयोजक प्रशांत किशोर इन दिनों काफी ज्यादा एक्टिव दिख रहे हैं राजनीति में। बहुत जल्द अपनी राजनीतिक पार्टी लॉन्च करने वाले हैं अक्टूबर के ही महीने में। लगातार RJD पर निशाना साध रहे हैं प्रशांत किशोर। बिहार के पिछड़ेपन का जिम्मेदार RJD को बता रहे हैं। RJD में भगदड़ जैसी स्थिति की भी बात कर रहे हैं और जानबूझकर संदेश RJD कैडर को बता रहे हैं। विधानसभा चुनाव से पहले अपना प्रचार लगातार कर रहे हैं प्रशांत किशोर। प्रशांत किशोर ने जेडीयू को भी फेल बताया है। अब इसमें समझने वाली बात यह है कि प्रशांत किशोर लालू और तेजस्वी पर हमलावर हैं। गांव तक पदयात्रा कर चुके हैं प्रशांत किशोर। गांव की स्थिति पर पूर्व सरकारों को लगातार घेरते रहे हैं। चुनाव से पहले प्रशांत किशोर के बयान पर सियासत गर्म है, राजनीति गरमाई हुई है प्रशांत किशोर के इन बयानों से।
चलिए बढ़ते हैं खबरों में आगे। बिहार की राजनीति में एक बार फिर हलचल मच गई है। महागठबंधन की सहयोगी विकासशील इंसान पार्टी यानी कि वीआईपी के प्रमुख मुकेश सहनी ने अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल पर तिरंगे की डीपी लगाई तो कई तरह की अटकलें तेज हो गई। मुकेश सहनी क्या एनडीए का दामन थामेंगे? इसे लेकर के जेडीयू नेता और मंत्री जमा खान के बयान सामने आए। हालांकि वीआईपी की ओर से अटकलों को खारिज किया गया। क्या है पूरा मामला, इस रिपोर्ट में देखिए।
विकासशील इंसान पार्टी यानी वीआईपी के प्रमुख मुकेश सहनी ने अपनी सोशल मीडिया अकाउंट पर प्रोफाइल फोटो की जगह तिरंगा लगा लिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर कई लोगों ने तिरंगे को अपनी प्रोफाइल फोटो के तौर पर लगाया है। मुकेश सहनी भी अपना सोशल मीडिया अकाउंट अपडेट किया तो राजनीतिक हलकों में चर्चा का बाजार गर्म हो गया। कयासबाजी तेज हो गई कि विधानसभा चुनाव के पहले सहनी एनडीए के साथ जा सकते हैं। हालांकि वीआईपी की ओर से इस तरह की खबरों का खंडन किया गया है, लेकिन जेडीयू कोटे के मंत्री जमा खान के बयान पर सियासत फिर गर्मा गई। जमा खान ने क्या कहा, सुन लीजिए।
कोई आए, दरवाजा खुला है, nitish kumar बहुत बड़ा दिल है, जो विकास चाहता होगा, जो बिहार के सम्मान में खड़ा होगा, मेरे साथ हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बिहार के विकास, बिहार के सम्मान में खड़ा होगा तो हम दरवाजा खुला है। और बिहार का नुकसान करेगा, बिहार का अवाम का नुकसान करेगा, उस दिन nitish kumar जी दरवाजा बंद कर देते हैं। आप भी जानते हैं।
वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी के bjp से हाथ मिलाने की राजनीतिक अटकलों के बीच सहनी की पार्टी की ओर से अटकलों को खारिज कर दिया गया है। पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता देव ज्योति ने कहा कि निषादों के आरक्षण के पक्ष में जब तक bjp कोई फैसला नहीं ले लेती है, तब तक वीआईपी उससे हाथ नहीं मिला सकती।
झुका हुआ है।
तिरंगा झंडा जो है किसी पॉलिटिकल पार्टी की नहीं है, थोड़ी ना भारतीय जनता पार्टी के कहने पे जो है कोई तिरंगा हम लोग लगा रहे हैं या लगाने का बात है। तिरंगा है, 15 अगस्त है, आज़ादी का बात है, खुशी में लोग लगाया है। मांग क्या थी? हम लोग का मांग आज भी निषाद आरक्षण है। जिस तरह से दिल्ली में, बंगाल में निषादों को आरक्षण दिया गया, कोई नया आरक्षण हम लोग केंद्र से नहीं मांग रहे हैं।
bjp के राष्ट्रीय प्रवक्ता कह रहे हैं कि जब तक निषाद आरक्षण पर bjp हामी नहीं भरती है तब तक अलायंस का कोई मतलब नहीं।
जब तक निषाद आरक्षण पे बात नहीं होती है, किसी भी बात में समझौता भारतीय जनता पार्टी से नहीं हो सकती है।
वैसे सहनी का महागठबंधन छोड़ एनडीए में शामिल होना बिहार की राजनीति को एक नया मोड़ दे सकता है। देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले दिनों में सहनी अपने राजनीतिक भविष्य के बारे में क्या फैसला करते हैं। क्या वो सचमुच महागठबंधन से अलग होकर एनडीए का दामन थामेंगे या फिर ये महज एक राजनीतिक दांव है। सोशल मीडिया के जरिए सहनी की एक चाल ने बिहार की राजनीति में हलचल जरूर मचा दी है। News18 के लिए पटना से संजय और आनंद अमृत राज की रिपोर्ट।
आइए अब जरा वीआईपी पर बेहिसाब पॉलिटिक्स को samjhiye. देखिए, मुकेश सहनी की पार्टी महागठबंधन के साथ है। अचानक सहनी ने सोशल मीडिया अकाउंट अपडेट किया, यानी कि एक्स हैंडल पर तिरंगे का फोटो लगाया, जो डिस्प्ले पिक्चर होती है उसे चेंज कर दिया। मुकेश सहनी पर सियासत तेज हो गई जैसे ही उन्होंने डीपी चेंज की। चूंकि पीएम मोदी ने देशवासियों से आह्वान किया है, तिरंगे को अपनी प्रोफाइल लोगों ने बनाई है, हर घर तिरंगे की बात की जा रही है और ऐसे में लोग डीपी जो है अपनी चेंज कर रहे हैं, वहां पर तिरंगा लगा रहे हैं। और इसी बीच मुकेश सहनी ने भी डीपी चेंज करके तिरंगा लगा दी। अब ऐसे में अटकलें तेज हो गई कि मुकेश सहनी bjp के साथ आ सकते हैं, bjp से हाथ मिला सकते हैं। हालांकि वीआईपी की ओर से अटकलों को खारिज किया गया। जेडीयू के मंत्री जमा खान का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि बहुत जल्द सहनी के एनडीए में आने का उन्होंने दावा कर दिया। बिहार में विधानसभा चुनाव अगले साल होना है, तो ऐसे में मुकेश सहनी के सियासी कदम पर सभी की नजरें टिकी हुई हैं कि आगे क्या होने वाला है। चलिए बढ़ते हैं अब खबरों में आगे। भागलपुर जिले के ईशाचक थाना इलाके में स्थित पुलिस लाइन के क्वार्टर नंबर CB 38 में एक साथ 5 लाशें मिली, जो महिला सिपाही नीतू कुमारी के परिवार है। कमरे से एक सुसाइड नोट भी मिला, जिसके बाद से पुलिस महकमे में खलबली मची हुई है और मौत पर सस्पेंस बरकरार है, जो इश्क और बेवफाई की साजिश में लिपटी हुई है।
भागलपुर जिले के इशाकचक थाना इलाके में स्थित पुलिस लाइन का यही वो कमरा नंबर CB 38 है, जहां सिपाही नीतू कुमारी सहित घर से 5 लोगों का शव बरामद किया गया है। नीतू कुमारी के 2 बच्चे और उनकी सास का गला काट कर हत्या की गई है। वहीं नीतू कुमारी की ईंट से कूच कूच कर हत्या कर दी गई है, जबकि पति पंकज का शव पंखे से लटका हुआ मिला है, जिसकी तस्दीक ये खौफनाक और डरावनी तस्वीर कर रही है, जिसके बाद से पुलिस महकमे में खलबली मची है। पुलिस पूरे दलबल के साथ मामले की जांच में जुट गई है।
4 शव पाए गए हैं जिनका गला रेता हुआ है, जिसमें उनके 2 बच्चे जो कि 5-6 साल के उम्र के हैं, महिला कांस्टेबल नीतू कुमारी और उनकी सास जो है, ये चारों का गला रेता हुआ अवस्था में पाया गया है और उनके हस्बैंड जो है उनका शव जो है हैंगिंग अवस्था में पाया।
इस खौफनाक वारदात के बाद एफएसएल की टीम को भी जांच के लिए बुलाया गया है। डीआईजी ने बताया कि सुबह जब दूध देने के लिए दूध वाला आया तब दरवाजा नहीं खुला। इसके बाद लोगों ने दरवाजा तोड़ा तो देखा कि पांचों लोगों का शव पड़ा हुआ है।
घटनास्थल से एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है, जिसमें हस्बैंड ने उल्लेख किया है कि नीतू कुमारी ने बच्चों और उसकी मां को मार डाला और उसके बाद प्रतिक्रियावश इसने नीतू कुमारी को ईंटे से कूच कूच कर तथा चाकू मार करके हत्या कर दिया और अपने भी सुसाइड कर लिया है।
घटना स्थल से सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है, जिसके बाद से पुलिस के जहन में कई सवाल तैरने लगे। सवाल ये कि सिपाही नीतू ने बच्चों और अपनी सास की हत्या क्यों की? तीनों की हत्या के बाद पंकज ने नीतू की हत्या क्यों की? 4 मर्डर के बाद नीतू का पति खुद क्यों पंखे से झूल गया? जब पुलिस इन सवालों का जवाब तलाशने लगी तो पांचों लाश की गुत्थी इश्क और धोखे की साजिश में लिपटी मिली।
अफेयर्स की आशंका है, जिसके संबंध में हम लोग छानबीन कर रहे हैं।
नीतू और उसके पति में बार बार झगड़ा होता था और कई बार यह झगड़ा सड़कों पर भी देखने को मिला था। ऐसे में सवाल यह है कि क्या नापाक रिश्ते की चाहत में 5 जिंदगियां खत्म हुई है, जिसके जवाब को लेकर पुलिस गंभीरता से एक एक कड़ी को जोड़कर जांच कर रही है और पुलिस लाइन के ही एक सिपाही को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। इंतजार है पुलिस के खुलासे का, जो कमरा नंबर CB 38 का राज खोलेगा, जिस पर फिलहाल सस्पेंस बरकरार है। News18 के लिए भागलपुर से आशीष रंजन के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
आइए अब जरा samjhiye police line में हत्या का क्या राज है। भागलपुर पुलिस लाइन में एक साथ 5 लाशें मिली हैं, जिसके बाद सनसनी मच गई है। महिला सिपाही की फैमिली के 5 लोगों की हत्या की गई। महिला के पति पर हत्या का आरोप लगाया गया है। 2 महिला 2 बच्चों की हत्या के बाद खुदकुशी कर ली। सुबह 5 बजे डेड बॉडी मिलने से सनसनी फैल गई और बताया जा रहा है कि महिला पुलिस की जवान बक्सर की रहने वाली थी। भागलपुर के नवगछिया में पहली पोस्टिंग हुई थी। महिला के पति ने अवैध संबंध का आरोप लगाया था और आए दिन दोनों के बीच झगड़े होते रहते थे, ऐसा आसपास के लोगों से पता चला। हालांकि पुलिस अब हर एंगल से हर तथ्यों की जांच कर रही है। जांच पड़ताल तेज हो चुकी है इस मामले को लेकर। चलिए बढ़ते हैं अब खबरों में आगे। बिहार में नदियां उफान पर है। बागमती, गंडक, गंगा, कमला, बलान और कोसी सहित कई प्रमुख नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है और कई इलाकों में बाढ़ जैसे हालात बन चुके हैं। नदियों का जो पानी है वो घर में घुस आया है। लोग मदद की गुहार लगा रहे हैं। देखिए इस रिपोर्ट में।
भारी बारिश के बाद बिहार में नदियां उफान पर हैं। बिहार में नदियां कहर बरपा रही हैं। पटना और आसपास के इलाकों में सोन और घाघरा नदी में आई बाढ़ ने लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। कई गांवों में बाढ़ जैसे हालात हैं। सरकार ने अलर्ट जारी करते हुए गंगा नदी में नावों के परिचालन पर रोक लगा दी है। भागलपुर के निचले इलाकों में बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। गंगा का जलस्तर बढ़ने से सुल्तानगंज प्रखंड का कल्याणपुर दियारा इलाका पूरी तरह से बाढ़ के चपेट में आ चुका है। गांव को बाढ़ के पानी ने चारों तरफ से घेर लिया है। सुल्तानगंज में भी गंगा नदी उफान पर है। उफनती गंगा ने श्रद्धालुओं की परेशानी बढ़ा दी है। बाढ़ नियंत्रण टीम घाट पर कैंप कर रही है। खगड़िया में भी नदियों का जलस्तर बढ़ता जा रहा है। पानी खेत खलियान होते हुए निचले इलाकों में घुस रहा है। बोरना पंचायत के आसपास के गांवों में बाढ़ को लेकर के लोगों में दहशत है। इलाके के करीब 300 घरों में बाढ़ का पानी घुस गया है। वहीं जलस्तर के दबाव की वजह से पुरानी जमींदारी बांध वाली सड़क 50 फीट टूट गई है। शेखपुरा के कुसुम्भा प्रखंड में हरुहर नदी तबाही मचा रही है। बानापुर महादलित टोले में पानी भर जाने से मेन रोड का संपर्क टूट गया है। सड़क से संपर्क टूटने के बाद लोग परेशान हैं। दरभंगा में नदी की तेज धारा में डायवर्जन बह गया। बिरौल इलाके में कमला जीवछ नदी में बना डायवर्जन तेज धारा में बह गया, जिससे बड़ी आबादी प्रभावित हुई है। अब इस इलाके के लोगों को सिर्फ नाव ही सहारा है। बिहार में लगातार बारिश के बाद नदियां रौद्र रूप दिखा रही है। बागमती, गंडक, गंगा, कमला, बलान और कोसी सहित कई प्रमुख नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। लोग त्राहिमाम कर रहे हैं। लोगों की जिंदगी खतरे में है। हर तरफ बेबसी है। हर कोई मदद की गुहार लगा रहा है। News18 के लिए पटना से संवाददाता शैलेंद्र कुमार, भागलपुर से संवाददाता विकास कुमार सिंह, खगड़िया से दिग्विजय कुमार और शेखपुरा से अजीत कुमार सिन्हा और दरभंगा से विपिन कुमार की रिपोर्ट। आइए आपको समझाते हैं कि नदियों में उफान से आखिर परेशानी क्यों हो रही है। देखिए, बिहार की ज्यादातर नदियां जो हैं वो उफान पर हैं। बागमती, गंडक, गंगा नदी का बहाव तेज हो चुका है। जलस्तर जो है लगातार बढ़ता जा रहा है नदियों का, तो ऐसे में परेशानी भी बढ़ती जा रही है लोगों की, खासतौर पर जो निचले इलाके के लोग हैं। कई इलाकों में बाढ़ जैसे हालात हैं। निचले इलाकों में पानी फैलने से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। हर साल यही होता है, बिहार में बाढ़ से समस्या उत्पन्न हो जाती है। निचले इलाकों में जो रहते हैं लोग, को उनकी मुश्किलें बढ़ जाती है। बाढ़ रोधी कार्यों का दावा सरकार की ओर से हर साल किया जाता है। हर बार लोगों की शिकायत अनसुनी रह जाती है, लोगों की परेशानी जस की तस रहती है। खेत मकान डूबने से लोग पलायन करने के लिए मजबूर हो जाते हैं, लेकिन उनकी समस्या खत्म नहीं हो पाती है। बढ़ते खबरों में आगे, बांग्लादेश में लगातार हिंदुओं पर हमले और मंदिरों को तोड़ने के खिलाफ अब भारत में भी आक्रोश का माहौल है। पटना में भी छोटे छोटे बच्चों से लेकर के युवा और बुजुर्ग सभी लोग सड़कों पर उतर गए हैं, विरोध मार्च निकाल रहे हैं। सभी ने हिंदुओं की सुरक्षा की मांग की है। लोगों ने जमात इस्लामी का पुतला जलाकर जमकर नारेबाजी की। जायजा लिया News18 संवाददाता आनंद अमृतराज ने।
हिंदुओं पर जो अत्याचार की खबरें आ रही है, मंदिर को जलाया जा रहा है, इसे लेकर बिहार में काफी, पूरे देश में नाराजगी है, लेकिन बिहार में भी नाराजगी खुलकर सामने आने लगी है। और इस वक्त हम आपको पटना की तस्वीर दिखा रहे हैं, जहां पे लोग अपने हाथों में तख्ती लेकर कि हिंदुओं पर अत्याचार बंद हो, सड़क पर निकल गए हैं। हाथों में पुतला भी है, जमात इस्लामी मुर्दाबाद, उसके बैनर भी लगे हुए हैं। और ये इन लोगों की नाराजगी इस बात को लेकर है कि बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ जो कुछ भी हो रहा है उसे जल्द से जल्द रोका जाए और हिंदू जो वहाँ के अल्पसंख्यक हैं उनके साथ जो घटना हो रही है उस पर जल्द से जल्द रोका जाए। इस वक्त हमारे साथ कुछ लोग भी हैं। सर, ये जो आप लोग निकाले हैं किस लिए?
हम लोग हमारे बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार हो रहा है, उसको बंद किया जाए।
और क्या ये हाथों में बैनर है, जमात इस्लामी मुर्दाबाद?
जमात इस्लामी लोग, वहाँ के लोग इस्लामी मुर्दा, वे लोग हिंदुओं पर वही कर रहा है। इस्लामी है लोग वहाँ का, जो बांग्लादेश में हमारे हिंदू एक भी बच ना रहा है।
जाति और धर्म के नाम पर दुनिया में कहीं भी हिंसा हो रही हो, हम उसका विरोध कर रहे हैं। ये एक तरह की बर्बादी।
इसी के साथ बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए News18।